Hello friends, welcome to Anupam Creations. आज मैं आपके लिए डबल कलर में एक बहुत ही खूबसूरत और सरल सी डिज़ाइन लेकर के आई हूँ। इस डिज़ाइन को आप सिंगल कलर में भी बना सकती हैं, डबल कलर में भी बना सकती हैं और आप चाहें तो इसे बची खुची ऊन से मल्टी कलर में बना सकती हैं। इस डिज़ाइन को बनाने के लिए जो हम फंदे डालते हैं वो टू के मल्टीपल्स में डालते हैं, क्योंकि ये टू फंदों की डिज़ाइन है, ये फोर रो की डिज़ाइन है। ये डिज़ाइन बैक साइड से शुरू होती है, इसलिए राइट साइड से मैंने एक बेसिक रो बना ली है सीधे सीधे फंदों से। पूरी रो मैंने सीधे सीधे फंदों से बनाई है और इसके बाद बैक साइड से डिज़ाइन शुरू की है। बॉर्डर बुनने के बाद राइट साइड से जो बेसिक रो बनाएंगे वो हम बॉर्डर के कलर के उनसे ही बनाएंगे। इसके बाद उनका कलर चेंज करेंगे, यानी बैक साइड में हम उनका कलर चेंज कर लेंगे। और उसके बाद फर्स्ट रो कैसे बनाएंगे, पहला फंदा हम उल्टा बिन लेंगे, उनको पीछे करेंगे, फिर एक फंदा सीधा, फिर उन आगे करेंगे, एक फंदा उल्टा, एक फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा, एक फंदा सीधा। पूरी रो हमें इस तरह से बनानी है जब आप फर्स्ट रो शुरू करेंगे। यहाँ पर चूंकि मैंने डिजाइन बनाई है तो डिजाइन में किस तरह से हमें आखिर में करना है, फर्स्ट रो बनानी है तीन फंदों का एक उल्टा, लेकिन आपको जब शुरू करेंगे डिजाइन तो एक फंदा उल्टा बनाना है, तीन फंदों से एक उल्टा नहीं बनाना है, एक फंदे से एक उल्टा बनाना है। एक फंदा उल्टा, एक फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा, एक फंदा सीधा। पूरा, पूरी रो हमें जो बैक साइड से रो है उसको इस तरह से बनाना है। यहाँ मैंने चूंकि डिजाइन बनाई है, एक फंदे से तीन फंदे बन गए हैं, इसलिए उनको हम तीन फंदों का एक कर रहे हैं। ठीक है, अब आप एक फंदा सीधा बनाएंगे, उनको अपनी तरफ आगे करके एक फंदा उल्टा बनाएंगे, फिर उन पीछे करके। यहाँ मैंने एक फंदा उल्टा आपको बनाना है, मुझे तीन फंदों से एक करके दिखाना है आपको। ये आपको एक फंदा उल्टा बनाना है, एक सीधा एक उल्टा, फिर एक सीधा, फिर एक उल्टा। ये इस तरह से पूरी रो बैक साइड से बनानी है। डिजाइन की फर्स्ट रो जो कि बैक साइड से है, एक फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा, एक फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा, और उनको आगे पीछे करते रहना है। ये देखिए, हम उनको हम अपनी तरफ आगे करते हैं जब उल्टा बनाते हैं, और जब उन सीधा बनाते हैं तो उनको पीछे ले जाते हैं। यहाँ पर ये लास्ट फंदा है और ये हमारा बैक साइड से है, इसलिए इसको भी हम उल्टा ही बिन लेंगे। आप चाहे तो इसे सीधा बिन सकती हैं। डिजाइन की फर्स्ट रो बैक साइड से एक फंदा उल्टा एक फंदा सीधा करके मैंने बना ली है। अब डिजाइन की सेकंड रो, डिजाइन की सेकंड रो कैसे बनाएंगे, पहला फंदा हम स्लिप कर लेंगे, इसके बाद ये जो फंदा है, ये वाला फंदा, इस ये फंदा और इसके बाद वाला फंदा, दो फंदों के बीच में जो गैप है ये, यहाँ पर हम सलाई इस तरह से डालेंगे और एक लूप बना लेंगे। उनको आगे करेंगे और फिर इस फंदे को सीधा बुन लेंगे। तो क्या होगा, एक फंदे से तीन फंदे बन जाएंगे, यानी कि दो फंदे अधिक हो गए। उनको आगे करेंगे, ये उल्टा फंदा दिखाई दे रहा है, इसको उल्टा बुन लेंगे। हमने एक सीधा एक उल्टा बनाया था, तो सीधे फंदे पे हम ये डिजाइन बनाएंगे और उल्टे फंदे को इस तरह से बुन लेंगे। उन पीछे करेंगे, जो फंदा सीधा दिखाई दे रहा है इस पर डिजाइन बननी है। तो इस पर डिजाइन बनाने के लिए क्या करेंगे, दो फंदों के बीच में जो गैप है यहाँ सिलाई डालेंगे, एक फंदा इस तरह से ले लेंगे, एक लूप, और उसका ऊन आगे करेंगे और इसी फंदे को फिर से सीधा बुन लेंगे। इस तरह से एक फंदे से तीन फंदे बनाएंगे, उनको अपनी तरफ आगे करेंगे और एक फंदा उल्टा बुन लेंगे। पूरी रो हमें इस तरह से बनानी है। डिजाइन की सेकंड रो जो कि राइट साइड से है, दो फंदों के बीच से एक लूप बनाएंगे सीधे में, उनको अपनी तरफ आगे करेंगे और उसी फंदे को जो पहला वाला फंदा उसको सीधा बुन लेंगे। इस तरह से हमें बनाना है। इसके बाद वाला फंदा हमें उनको आगे करके उल्टा बुनना है क्योंकि वो उल्टा दिखाई दे रहा है, और उनको पीछे करके जो फंदा हमें सीधा दिखाई दे रहा है उस, उस, उस फंदे के और उसके बाद वाले फंदे के बीच में सिलाई डाल करके एक लूप बनाना है, उनको अपनी तरफ आगे करना है और फिर उस फंदे को सीधा बुन लेना है। इस तरह से एक फंदे से तीन फंदे बनाने हैं और उसका उनको आगे करके उल्टे फंदे को उल्टा ही बुन लेना है। पूरी रो हमें इसी तरह से बनानी है डिजाइन की सेकंड रो जो कि राइट साइड से है। उल्टे वाले फंदे को उल्टा बनाने के बाद लास्ट में जो फंदा बचेगा राइट साइड से है, इसलिए इसको हम सीधा बुन लेंगे। इस तरह से हमारी सेकंड रो कंप्लीट हो जाएगी। एंड की थर्ड रो बहुत ही आसान है। पहला फंदा हम स्लिप कर लेंगे या चाहे तो उसे उल्टा बुन लेंगे। उनको पीछे करेंगे, जो फंदा ये सीधा हमें दिखाई दे रहा है इसको सीधा बुन लेंगे। उनको आगे करेंगे, एक से तीन फंदे हमने बनाए थे, ये तीनों हमें उल्टे दिखाई दे रहे हैं। इन तीनों फंदों को एक एक करके उल्टा बिन लेंगे। तीन फंदे उल्टे बिनेंगे, उनको पीछे करेंगे। ये फंदा हमें सीधा दिखाई दे रहा है, इस फंदे को हम सीधा बुन लेंगे। तो हमें क्या करना है थर्ड रो में, जो कि बैक साइड से है, उनको आगे करके तीन फंदे उल्टे बनाने हैं। ये तीन फंदे उल्टे बनाए जाएंगे, जिसमें कि दो फंदे आपके अधिक हैं, और उनको पीछे करके एक फंदा सीधा, फिर उनको आगे करके तीन फंदे उल्टे और उनको पीछे करके एक फंदा सीधा। पूरी रो हमें इस तरह से बनानी है।
अब हम डिजाइन की फोर्थ रो पर हैं, यानी कि लास्ट रो पर हैं। वो भी थर्ड रो की तरह ही बनाई, बनी, बनाई जाएगी। बस इसमें क्या अंतर होगा कि पहला फंदा आप स्लिप कर लें, चाहे उसे बुन लें, और उसके बाद ये तीनों फंदे आपको सीधे दिखाई दे रहे हैं। पहले आपको उल्टे दिखाई दे रहे थे तो आपने उल्टे बुने थे बैक साइड से, अब आपको सीधे दिखाई दे रहे हैं तो तीनों फंदे हमें सीधे बनाने हैं। ये तीनों फंदे हम सीधे बना लेंगे, उनको आगे करेंगे, एक फंदा उल्टा। बैक साइड में आपने क्या किया था, एक फंदा सीधा बनाते थे और तीन फंदे उल्टे। राइट साइड में आपको क्या करना है, तीन फंदे सीधे बनाने हैं और एक फंदा उल्टा। पूरी रो आपको इसी तरह से बनानी है, तीन फंदे सीधे बुनने हैं और एक फंदा उल्टा बनाना है। बहुत ही आसान रो है, आसानी से आप बना सकते हैं। और जब आप इस तरह से बनाएंगे तो आपको एक बहुत ही खूबसूरत डिजाइन मिलेगी, जो कि आप किसी भी निटिंग प्रोजेक्ट में डालेंगे बहुत ही सुंदर लगेगी। ये इस तरह से हम पूरी रो, फोर्थ रो बनाते चले जाएंगे। ये इस तरह से बनाएंगे। इस तरह से फोर रो बनाने पर हमारी डिज़ाइन भी कंप्लीट हो जाएगी। फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, बेल आइकन को दबाएं जिससे कि आपको मेरे वीडियो की नोटिफिकेशन समय से मिल सके। अगर आपको मेरी ये डिज़ाइन पसंद आती है, इस डिज़ाइन को बनाने का ढंग, समझाने का ढंग अच्छा लगता है तो प्लीज़ आप इसे लाइक करें, कमेंट करें और अपने साथियों के साथ शेयर करना ना भूलें। ये हमारी फोर रो कंप्लीट हो गई है और डिज़ाइन भी कंप्लीट हो गई है। अब हम बैक साइड से दूसरा कलर लगा करके फिर से डिज़ाइन शुरू कर सकते हैं। फोर रो बना करके एक बार डिज़ाइन कंप्लीट हो गई है। अब फिर से जब हम डिज़ाइन शुरू करेंगे तो किस तरह से बनाना है ये आप देखिए। पहला फंदा हम दूसरा कलर लगा करके उल्टा बिन लेंगे और इसके बाद वाला फंदा सीधा दिखाई दे रहा है, इसे सीधा बुन लेंगे। अब उनको आगे करेंगे। पहले हमने क्या किया था, जब शुरुआत की थी डिजाइन की तो एक फंदा उल्टा, एक फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा, एक फंदा सीधा, इस तरह से बना था। अब जब एक बार डिजाइन बना लेंगे तब उसके बाद से हमें क्या करना है, ये हमें तीन फंदों का एक करना है, तीन फंदों का एक उल्टा करना है। फिर उन पीछे करके एक फंदा सीधा बनाना है और फिर ऊन आगे करके तीन फंदों का एक उल्टा करना है। क्यों करना है, क्योंकि इस पहले हमने एक फंदे से तीन फंदे बनाए थे, जिससे कि यहाँ पर दो फंदे अधिक हो गए थे। उन दो फंदों को कम करना है, इसलिए हम तीन फंदों से एक फंदा उल्टा बना लेंगे। इस तरह से हमारे पास जितने फंदे थे उतने ही फंदे रह जाएंगे। उन पीछे करेंगे, फिर एक सीधा बनाएंगे, फिर उन आगे अपनी तरफ करके तीन फंदों का एक बनाएंगे। इस तरह से हम पूरी रो बनाएंगे डिजाइन की फर्स्ट रो, जो कि बैक साइड से है। एक बार डिजाइन बनाने के बाद इस तरह से बनाई जाएगी।
तो ये डिज़ाइन बनने के बाद इस तरह से दिखाई देगी। कैसी लगी आपको डिज़ाइन? तो फिर मिलते हैं कल एक नई वीडियो के साथ, एक नई डिज़ाइन के साथ। तब तक के लिए जय माता दी।